नमस्कार दोस्तों, एयरपोर्ट जैसी सुविधाओं के साथ हाल ही में पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप से रीडेवलप्ड हुआ मध्य प्रदेश का वर्ल्ड क्लास स्टेशन हबीबगंज, जो अब भोपाल की अंतिम गोंड शासक रही rani kamlapati के नाम से जाना जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज उसका लोकार्पण किया। दोस्तों, हबीबगंज स्टेशन का नाम rani kamlapati के नाम पर करने का कारण उनकी वीरता, उनके पराक्रम को देखते हुए फैसला किया गया है। दोस्तों, rani kamlapati के बारे में हम सबको बहुत ही कम मालूम है। हमारा देश वीरांगनाओं से भरा हुआ देश है। इन्हीं वीरांगनाओं में से एक रही हैं rani kamlapati. rani kamlapati 18वीं शताब्दी में गोंड समुदाय की आखिरी हिंदू रानी थी। उस वक्त गिन्नौर गढ़ के मुखिया थे निजाम शाह, उन्हीं की पत्नी थी rani kamlapati. उस दौरान बाड़ी पर निजाम शाह के भतीजे आलम शाह का शासन था। आलम की नजर निजाम शाह की दौलत पर थी, उनकी संपत्ति पर थी। दोस्तों, rani kamlapati बेहद सुंदर थी, बेहद खूबसूरत थी। कमलापति की खूबसूरती से प्रभावित होकर निजाम शाह, जो राजा का भतीजा था, उन्होंने रानी से प्रेम का इजहार भी किया था, पर रानी ने उसको ठुकरा दिया था। अपने चाचा निजाम शाह की हत्या के लिए उनका भतीजा आलम शाह लगातार षड्यंत्र रचता रहता था। एक बार मौका पाकर उसने राजा के खाने में जहर मिला दिया, जिससे उनकी हत्या हो गई। उससे रानी और उनके बेटे को भी खतरा था। इसी वजह से rani kamlapati अपने बेटे को लेकर भोपाल आ गई थी। rani kamlapati अपने पति की मौत का बदला लेना चाहती थी, लेकिन ना तो उनके पास रुपया पैसा था, ना उनके पास सेना थी जो भतीजे निजाम शाह के जो भतीजे थे उससे बदला ले सकें। उस समय rani kamlapati ने अपनी शासकीय कौशल को लगाकर, अपनी राजनीतिक कौशल को लगाकर एक दोस्त मोहम्मद से सहायता मांगी। दोस्त मोहम्मद ने सहायता करने के नाम पर rani kamlapati से 1 लाख रुपए की डिमांड करी कि 1 लाख रुपए आप मुझे दे दीजिए, मैं जो निजाम शाह का भतीजा है उस पर आक्रमण कर देता हूं और उसकी हत्या कर दूंगा। इस तरीके से आपको अपने पति की हत्या का बदला मिल जाएगा। rani kamlapati पर उस समय 1 लाख रुपए भी देने के लिए नहीं थे, लेकिन उन्होंने फिर भी उसको रुपए देने का वादा कर दिया, जिससे उसने उस पर आक्रमण किया और उन्होंने अपने पति निजाम शाह की मौत का बदला ले लिया। इस तरीके से राजनीतिक कौशल को इस्तेमाल करके rani kamlapati ने अपने पति की मृत्यु का बदला ले लिया था। लेकिन rani kamlapati के बेटे नवल शाह को यह रास नहीं आया। नवल शाह ने अपनी जो भी छोटी मोटी सेना थी उससे दोस्त मोहम्मद पर आक्रमण कर दिया, जिसमें दोस्त मोहम्मद ने उनको धोखे से जहर देकर मार दिया। दोस्तों, ये हमारा इतिहास है जो हम गायब कर दिया गया था या इसके ऊपर कोई कपड़ा ढक दिया गया जिससे कि ये लोग, हम लोग इस इतिहास के बारे में ना जान सकें। आप भी अपनी राय इस इतिहास के बारे में, rani kamlapati जी के बारे में जरूर बताइएगा कमेंट करके। और वीडियो पसंद आती तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों।